सलाम, नमस्ते, कैसे हो आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग बहुत अच्छे उम्मीद करते हैं कि आप लोग भी बहुत अच्छे होंगे। तो आज आते हैं इफ्तारी में किचन में, क्योंकि आज बहुत कुछ बनाना है। एक अपने नया डिश अपने दस्तरखान के लिए ऐड करूँगी तो आप लोग भी मेरे साथ आइए और देखिएगा। तो सबसे पहले हमारे दस्तरखान के लिए बन रहा है दाल के पकौड़े, जो कि मेरे फेवरेट है, और चने भिगो रखे हैं, वो बहन के फेवरेट है। तो आलू और अंडे को बॉईल कर लिया। आज मैं आलू और अंडे का एक नया डिश बनाऊँगी। तो सबसे पहले हम लोगों ने प्याज को इस तरीके से कट कर लिया था और धनिया का पत्ता, नमक और हरी मिर्च मैंने ना रेडी कर ली थी काट करके। तो यहाँ मैं दिखा रही हूँ आपको कि दाल के पकौड़े हैं ना, बिल्कुल क्रिस्पी तरीके से मैंने फ्राई कर लिए थे। ये बहुत ही ज़्यादा उम्दा बनता है और अच्छा लगता है। तो इस तरीके से जो भी ये प्याज है ना, मैं इसको अपने हाथ से बिल्कुल मैश अच्छे से दबा मतलब मैं मिला लूँगी, क्योंकि जितने भी कतले हैं ना, वो बिल्कुल एकदम खुल खुल जाएँगे। तो मिलाने के बाद जो मैंने आलू को ना बॉईल कर रखा था, वो उसमें धीरे धीरे करके ऐड करती रहूँगी एक एक करके और साथ साथ मिलाती भी रहूँगी। उससे क्या होगा ना, आलू के जो कतले होंगे ना, वो भी साथ साथ मिलते जाएँगे, ज़्यादा वो मोटे मोटे पीसेस नहीं रहेंगे। तो आज मम्मी ने भी थोड़ा बहुत शूट किया था खुद से भी। ये देखिए मम्मी ने अब बेसन के घोल के लिए यहाँ पे तैयारी कर रही थी, तो मम्मी ने थोड़ा सा इसमें नमक डाला था, क्योंकि हमारा ऑलरेडी आलू के बैटर में नमक है, तो इसलिए कम इसमें डालना है। और हल्दी ऐड कर दिया था। हल्दी डालने के बाद अभी मुझ मैं क्या करूँगी, जो अंडा है ना, अंडे के दो हिस्से कर लूँगी, ठीक है। तो ये देखिए इस तरीके से अंडे के दो हिस्से करने का भी एक इसलिए कह रही हूँ क्योंकि इसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी कि जो आलू का मैंने मिश्रण रेडी किया था ना, अब मैं उसको इस तरीके से ऐड करूँगी, ठीक है। इससे आपको फील होगा कि अंडा एक ही हो भले ही, पर टेस्ट उसका आलू का भी आएगा। तो अंडा और आलू दोनों का टेस्ट आपको उम्दा वाला मिलेगा। तो ये कंजूसी हो सकते हो ये, बट अच्छा है, बट नहीं गाइस, ये कुछ नया है और आप लोगों को भी अच्छा लगेगा। तो इसको आप आ, अंडे के वड़े भी बोल सकते हो या आलू के भी वड़े, आप अपने हिसाब से बोल सकते हो। तो ये देखिए मैंने घोल को बस पानी ऐड किया है इसमें, और घोल अपने हाथ से देखिए बैटर ना अपने हाथ से जितना आप अच्छे से मिलाओगे ना, उतना ही बैटर जो होता है ना बहुत ही स्मूथ होता है और थोड़ा सा आ, आ, मतलब थोड़ा सा फूल फूल सा जाता है। तो ये देखिए अभी मैं कढ़ाई में एक एक करके सारे जो है ना दोनों को मिक्स करके जो रखा था अंडा और आलू को, इस तरीके से बैटर में डिबो करके एक एक करके डालूंगी। ये देखिए माशाल्लाह से। तो यही होता है, अगर आप लोग भी मेरी तरह बनाओगे ना गाइस, तो देखना माशाल्लाह से आप लोग बहुत वाह वाही करोगे मेरी। तो ये देखिए मैंने बीच से कट कर दिया था। तो ये देखिए अंडा और आलू कितना यूनिक और कितना टेस्टी मैंने बनाया। आप लोगों को भी ये रेसिपी पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताना। मैं हम लोगों को तो माशाल्लाह से दस्तरखान में हमें बहुत अच्छा लगा रोज़े के टाइम पे। अब मैंने बनाया था बंगाल का यहाँ पे आलू चाप, जो कि बहुत ही डिलीशियस होता है। और आप कहोगे कि आप तो बंगाल के नहीं हो, तो गाइज़ मैं बंगाल की नहीं हूँ, मैं असामी हूँ, पर मुझे ना मेरी जो फ्रेंड है ना उनकी मम्मा ये बना के खिलाती थी, तो मुझे बहुत टेस्ट लगता, तो मैंने भी अपने दस्तरखान के लिए बनाया। तो ये चना मैंने रेडी किया सिस्टर के लिए। इवन सिस्टर क्या मतलब खाते तो सभी है, पर सिस्टर को बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए हम उसके लिए ज़्यादा बनाते हैं।
और दाल भी रेडी हो गया माशाल्लाह से। अब मैं अपने दस्तरखान के लिए कुछ नया और डिश बनाने जा रही हूँ। तो सबसे पहले क्या करना है, जिस मैंने दाल पीसा था उसी में मैंने लहसुन, प्याज और टमाटर, हरी मिर्च, धनिया का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक और ये सब डाल करके ना इसको पीस लेना है, ठीक है। पीसने के बाद यहाँ पे मैंने राजमा उबाल के रखा था और साथ में मसूर की दाल डाली थी, ठीक है। आप लोग काली दाल भी डाल सकते हो, हाँ हमारे यहाँ पे मसूर की दाल अच्छी लगती है तो मसूर के साथ तो इसको बॉईल करके रख लिया था। अब मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया था जिसमें मैंने पकौड़े फ्राई किए थे। तेल डालने के बाद इस बैटर को ना ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद कुछ नहीं करना, जार में जो भी पानी होगा वो थोड़ा बहुत इसमें ऐड करना है और पहले तेज़ तेज़ आंच में रखना है, उसके बाद धीमी आंच में इसको पकाना है। बाय गॉड इसका जायका बड़ा टेस्टी होता है। और गाइस इतना उम्दा मैंने बनाया था ना ये राजमा कि गाइस रात ही रात ख़त्म हो गया था, सहरी के टाइम पे थोड़ा बहुत ही बचा। तो माशाल्लाह से ये देखिए मसाला मेरा पूरा अच्छे से भुन चुका है। हमें इसी तरीके का टेक्सचर चाहिए था। अब मैं ये सारा राजमा जो है ना इसमें ऐड कर दूँगी, राजमा प्लस दाल। तो गाइस आप लोग कहोगे कि या काली दाल क्यों नहीं डाली, तो पर गाइस हम लोग को काली दाल इतनी पसंद है जितना हमें ये राजमा पसंद है, तो मतलब मसूर की दाल पसंद है। तो बस कुछ नहीं करना, पानी डाल के उसको अच्छे से पकाते रहना और पकाने के बाद हमारा राजमा कंप्लीट है। अब ये देखिए हमारे बेटू ने अब माशाल्लाह से अलमारी खोलना सीख लिया। ये देखिए अलमारी को बंद कर दोगे ये खुद से ऐसे खोल लेगा और खोलने के बाद अंदर का भी खोलेगा। तो अब हम समझ गए कि अब हमारा जो बेटा है वो समझदार होता जा रहा है और इससे अब कुछ चीज़ रह नहीं पाएगी, सब कुछ जो है अब ये निकाल के फेंकने वाला है। ये देखिए कितनी कोशिश कर रहा है, इवन इसको ज़िद आ गई थी, मैं छुड़ा रही थी कि बेटा हट जाओ हट जाओ हट जाओ, ये हटने का नाम ही नहीं ले रहा था। तो अब इससे आप समझ सकते हो कि अरफान माशाल्लाह से हमारा बड़ा हो गया है, इस हिसाब से अब कोई चीज़ इसके सामने अब बचने वाली नहीं है। ये देखिए मम्मी फ़ोन पे आ, वो गेम खेल रही थी, इसको दिखा दिखा के, तो इसने अपना लात उठा के अपने कान में रख के कहता है हेलो हेलो। <laughs> तो हमारे दस्तरखान में माशाल्लाह बहुत कुछ था। तो सब्जी हमारी रेडी हो गई थी, दाल के पकौड़े भी रेडी हो गए थे, वो आना बाकी था। यहाँ पे मैंने शाही टुकड़ा, यहाँ पे है आपका फ्रूट्स और दाल के पकौड़े, चूंगा पुंगा, ये हमेशा हमारे दस्तरखान में होता ही होता है माशाल्लाह से। तो आइए रोज़ेदारों हमारे घर पे आइए, आप लोगों का इफ्तारी में दावत है, आइए आप लोग भी दुआ कीजिए दस्तरखान में, अल्लाह ताला हर रोज़ेदार की जाए दुआ इस टाइम पे अल्लाह ताला कबूल करे। तो यहाँ पे इफ्तारी का टाइम हो चुका था, हम सब दुआ मांग रहे थे और दस्तरखान में मांगी हुई दुआ माशाल्लाह से हमेशा कबूल होती है। तो मांग लो जितना मांगना है, यही एक रमज़ान का वक्त है, जितना मांग सकते हो मांग लो, अल्लाह देने वाला तो है ही है। ये देखिए बारिश तो पता नहीं क्या हो रहा है, ये बारिश आ रही है जा रही है आ रही है जा रही है, रुकने का नाम ही नहीं ले रही है। बारिश ने तो कसम खा रखी है कि भैया हम तो अब आप लोगों को परेशान करके ही छोड़ेंगे।
गाइस अच्छा तो लगता है बट ना पूरा रोड कीचड़ कीचड़ हो जाता है ना, मुझे कीचड़ पसंद नहीं है। बारिश मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत ज़्यादा माशाल्लाह से। इतना पसंद है कि आप सोच भी नहीं सकते, मेरा हर वक्त बारिश में मतलब रिमझिम रिमझिम हो ना मुझे अच्छा लगता है। पर जब कीचड़ होता है ना वो बिल्कुल नहीं अच्छा लगता। तो यहाँ पे मैं नमाज़ पढ़ने लगी थी तो नमाज़ पढ़ने के टाइम पे मेरे मेरे ऊपर ना चाय गिर गई थी, फिर मैंने कपड़ा चेंज कर लिया था फटाफट, तभी यहाँ देखिए मैं नमाज़ पढ़ रही थी। अब अरफान की जितनी आप मैं यहाँ पे हरकत देख सकते हो, माशाल्लाह से वो देख सकते हो, वो भी मेरे साथ बेचारा नमाज़ पढ़ रहा था, उसको जितना आता है उतना वो कोशिश कर रहा था माशाल्लाह से। इनके पापा नमाज़ पढ़ चुके थे, पापा के बाद अब मैं पढ़ रही थी। तो पापा को तो इतना तंग नहीं करा जितना इसने मेरे को तंग कर दिया, ये देखिए कितना। अब आप गाइस इसको दुआ मांगने के टाइम पे देखना, जब ये मैं दुआ मांगूँगा ना उस टाइम तो मेरी भी हँसी छुट गई थी। अजीब तरीके का गले लग लग के, लग लग के मुँह पे किस्सी दे रहा था, ये कर रहा था, वो कर रहा था। बट मुझे एक चीज़ की खुशी ये है कि माशाल्लाह हम लोग कोई भी नमाज़ पढ़ने बैठते हैं तो ये बिल्कुल आता है, सजदा करता है तो ये मुझे अच्छा लगता है कि धीरे धीरे ही बच्चा सीखता है। ये देखिए सजदा कर रहा है। देखिए कितना, एक बार में कितना सजदा किया। अब ये मेरे पास आएगा, अब इसकी हरकत देखना। हाथ पकड़ेगा, फिर मुझे किस्सी करेगा, मेरे गालों को छुएगा, फिर ऐस, उसको लगेगा मैं रो रही हूँ तो मेरे आकर के सर को सहलाएगा, मुझे गले लगाएगा, ये देखिए। तो मुझे इसकी हरकत बहुत पसंद आई और आप लोगों को भी अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और ज़्यादा अच्छा लगे तो फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर करना और बस ऐसी प्यार देते रहना गाइस और दुआ में याद रखना, हम भी आपको याद रखेंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में ऐसी कुछ अच्छा लेके आते।